अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम लोग अपने kingdom animalia को डिस्कस करेंगे, इसकी कुछ शॉर्ट ट्रिक्स हम लोग देखेंगे, इसको किस तरह से आपने प्रिपेयर करना है। अगर आप कोई भी एंट्री टेस्ट दे रहे हैं तो वीडियो के देखने के बाद आप इस चैप्टर को ईजिली प्रिपेयर कर सकेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग कुछ जनरल करैक्टरिस्टिक्स देखेंगे, उसके बाद हम लोग हर फाइलम को डिस्कस करेंगे। एग्जाम्पल याद करने के लिए और क्लासेस याद करने के लिए मैं आपको कुछ ट्रिक्स बताऊंगी जिनसे आप उन फाइलम्स की क्लासेस और एग्जाम्पल्स को याद करेंगे। उसके बाद हम लोग एक टेबल देखेंगे जिसमें कंपैरिजन दिया होगा। तो आइए अपनी वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग उसकी जनरल करैक्टरिस्टिक्स को देख लेते हैं कि एनिमेलिया, एनिमल का जो वर्ड है वो लेटिन वर्ड एनिमा से निकले, जिसका मतलब साउल होता है। एनिमल हमारे पास मल्टी सेलुलर होते हैं, डिप्लॉयड होते हैं, यूकैरियोटिक होते हैं, प्रोटोक्टिस से जो है वो इवॉल्व है हमारे पास। इनका जो ये रेंज करते हैं माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म से ब्लू व्हेल तक। ये हमारे पास कुछ जनरल चीज़ें हैं जो बुक में मेंशन है। उसके बाद हम लोग आ जाते हैं अपनी क्लासिफिकेशन की तरफ के हमने अभी कहा कि एनिमेलिया जो है वो प्रोटोक्टिस से जो है वो इवॉल्व हुए हैं। तो प्रोटोक्टिस की हमारे पास आगे दो टाइप्स हैं, यूमेटाजुआ और पैराजुआ। पैराजुआ में हमारे पास फाइलम पोरीफेरा आ जाएगा और यूमेटाजुआ की हमारे पास नेक्स्ट दो, दो फर्दर क्लासिफिकेशन आ जाएंगी, रेडिएटा और बाइलेटरिया। रेडिएटा में आपका फाइलम नाइडेरिया आ जाएगा और बाइलेटरिया के फिर आगे तीन टाइप्स हैं, सीलोमेट्स, सूडोसिलोमेट्स और एसिलोमेट्स। सूडोसिलोमेट्स में आपके पास एस्की हेलमिन्थीस आ जाएगा, एसिलोमेट में आपके पास प्लेटी हेलमिन्थीस आ जाएगा। सीलोमेट्स के पास, सीलोमेट्स के अंदर आपके पास नेक्स्ट टू टाइप्स होंगी, ड्यूटेरोस्टोम्स और प्रोटेरोस्टोम्स। ड्यूटेरोस्टोम्स के लिए आपने वर्ड याद रखना है एच ई सी, यानी हेमिकॉर्डेटा, अकाइनोडर्मेटा और कॉर्डेटा जो है वो ड्यूटेरोस्टोम्स के अंदर आ रहे हैं। और प्रोटेरोस्टोम्स के लिए आपने वर्ड याद रखना है आर्म, यानी एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा और मोलस्का। ये तो हमने जनरल क्लासिफिकेशन देख ली कि कौन सा फाइलम जो है वो किस कैटेगरी के अंदर आ रहा है। इस स्केच से बहुत सी चीज़ें आपकी जो है वो क्लियर हो जाएंगी। जैसे आपसे पूछा जाए which of the following is pseudocoelomate, तो आपके पास तीन चार फाइलम दिए हो तो आप यहाँ से इसी टेबल के जरिए आप इजीली उस चीज़ का आंसर कर सकते हैं। Prince Charles plays needle music and always eat cucumber. ये ट्रिक जो है वो उन बच्चों की जिनको फाइलम्स का सीक्वेंस याद नहीं रहता। सबसे पहले प्रिंस के पी से हमारे पास क्या आएगा, पोरीफेरा, सी से नाइडेरिया, फिर प्लेटी हेलमिन्थीस, नीडल के एन से नीमाटोडा, फिर मोलस्का, एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा, काइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा और कॉर्डेटा। ये तो हमने याद कर लिए फाइलम के नेम्स इन सीक्वेंस। उसके बाद हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना first phylum, phylum Porifera. Porifera के लिए आपके पास एक कोड है, पोरीफेरा में सी एस है, पोरीफेरा में सी एस है। पोरीफेरा में अब आप पी, पी से क्या है, पोर्स इन बॉडी इसके अंदर होते हैं, इसके अंदर ओस्टिया और ऑस्क्यूलम होते हैं। रिप्रोडक्शन इसके अंदर दोनों तरह की होती है।
आई से हमारे पास नेक्स्ट है कि इंट्रासेलुलर डाइजेशन भी होती है और इसी आई से हम लोग ये भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि इसके अंदर इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होती है, यानी लार्वा स्टेज जो है वो इसमें होती है। उसके बाद I F से हम लोग ये ये याद कर सकते हैं कि इसके अंदर इंटरनल फर्टिलाइजेशन होती है। उसके बाद पोरीफेरा का जो ए आएगा हमारे पास, उसमें ये कि इक्वेटिक होते हैं, एसिमेट्रिकल होते हैं और अमोनियोटेलिक होते हैं, यानी इनका एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट जो होता है वो अमोनिया होता है। उसके बाद हमारे पास है एम ई, यानी ये मल्टी सेलुलर है। सी एस इनके अंदर केनाल सिस्टम है और इनके अंदर जो सेल है उन्हें हम लोग सी से हम लोग कोएनोसाइट्स को भी याद कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास है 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 एक मतलब यानी ये हर्माफ्रोडाइट होते हैं, इनके अंदर सेक्सेस जो हैं वो सेपरेट नहीं होते। अब आपने ये कोड याद कर लिया, पोरीफेरा में सी एस है, तो आपके पास बहुत सी प्रॉपर्टीज जो हैं इसी कोड में आ जाती हैं। पोर्स इन बॉडी, ओस्टिया और ऑस्कुलम, वो ओपनिंग जिनसे वाटर एंटर और लीव करता है, reproduction, intracellular digestion, indirect development, internal fertilization, aquatic, asymmetrical, ammoniotelic, multicellular, canal system, choanocyte और हर्माफ्रोडाइट। ये कुछ मेजर इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स थी जो आपने एक कोड से याद कर ली। उसके बाद हम लोग इसके एग्जाम्पल याद करने के लिए एक कोड देखेंगे, सेल्स, यानी सेल्स किसी चीज़ को बेचना। सेल्स, एस से साइकोन, ई से यूप्लेक्टेला, ल्यूकोसिलेनिया और स्पॉन्जेला। ये हमारे पास इसका कोड है सेल्स। अपने फाइलम पोरीफेरा की कैरेक्टरिस्टिक्स भी देख ली और इसकी एग्जाम्पल भी देख ली। बाकी जो इसकी चीज़ें नर्वस सिस्टम और सिस्टम्स के बारे में जितनी हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो हम एंड पे इन कंपैरिजन के फॉर्म में हम लोग इनको याद करेंगे। पहले हम लोग कुछ ऐसी चीज़ें देख लें जो फाइलम में यूनिक है। उसके बाद हमारे पास आ जाता है नाइडेरिया। नाइडेरिया में आपने कोड देखना है मेरी नाइडेरिया, मेरी नाइडेरिया या मेरी सी एन, सिर्फ मेरी सी एन देख लें। एम से ये मोस्टली मेराइन होते हैं, ई से इनके अंदर एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन होती है, आर से रेडियल सिमेट्री होती है, आई से इंट्रासेलुलर डाइजेशन होती है, यानी इनके अंदर इंट्रासेलुलर एक्स्ट्रा सेलुलर दोनों टाइप की डाइजेशन होती है। सी से हमारे पास क्या आ जाएगा, नाइडोसाइट्स हैं, इनके अंदर जो सेल्स होते हैं हमारे पास इनको हम लोग नाइडोसाइट्स कहते हैं। ऊपर पोरीफेरा में हमारे पास कौन से थे, कोएनोसाइट्स। उसके अलावा सी से ये भी रिप्रेजेंट होता है कि ये कार्निवोरस हैं। एन से हमारे पास ये होता है इनको नोमेटो निमेटोसाइट्स भी कहते हैं क्योंकि इनके अंदर वो स्टिंगिंग सेल निमेटोसिस्ट होता है। मेरी सी एन, ठीक है। उसके बाद हमारे पास बॉडी फॉर्म इसकी दो तरह, बॉडी फॉर्म इसके अंदर हमारे पास पॉलिप भी होती है और मेड्यूसी भी होती है। एग्जाम्पल हमने इसकी किस तरह से याद करनी है, ओ माहा, ओ माहा यानी ओ ओबिलिया, एम से मेड्रीपोरा, ए से एक्टीनिया, एक्टीनिया जिसको आप सी एनिमोन भी कहते हैं, एच से आपके पास हाइड्रीलिया, ए से आपके पास ओरेलिया जिसे आप लोग जेली फिश भी कहते हैं। अब हमारे पास ये नाइडेरिया भी कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं प्लेटी हेलमेंथीज को। प्लेटी हेलमेंथीज में आपने इसकी प्रॉपर्टीज़ को याद करने के लिए कोड देख लेना है, I hope for tab, tab यानी tablet, I hope for tablet. I से हमारे पास क्या आएगा, इंटरनल फर्टिलाइजेशन और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है हमारे पास। एच ये हमारे पास हुक्स और सकर्स होते हैं।
ओ ओ ओ का मतलब ये है कि इनके अंदर ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होती है। पहले हमारे पास जो दो फाइलम थे उनके अंदर हमारे पास टिश्यू लेवल और टिश्यू लेवल की ऑर्गेनाइजेशन होती है, इनमें हमारे पास ऑर्गन लेवल की होती है। उसके बाद पी से जो है वो प्लेनेरिया को डिनोट करा है, जो इसका मेंबर, जो इसका मेंबर है। ई से हमारे पास ये कि एंडोपैरासाइट्स होते हैं। टी से ट्रिप्लोब्लास्टिक, ए से ये एसिलोमेट्स होते हैं, बी इनकी बायलेटरल सिमेट्री होती है। ये एक कोड है जिससे आप इनकी जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं वो एक दफ़ा याद कर सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग इसके जो एग्जाम्पल देखेंगे, टीनू की प्लानिंग फेल हुई, टीनू की प्लानिंग फेल हुई। टी से टीनिया, पी से प्लेनेरिया, एफ से फेशियोलिया और उसके बाद हुई डुगेशिया, थोड़ा मिलता जुलता वर्ड है। टीनिया, प्लेनेरिया, फेशियोला एंड डुगेशिया आपके पास इसकी एग्जाम्पल कवर होंगी। उसके बाद हमारे पास इसके कुछ जो मेंबर्स हैं उनका हम लोग टेबल में कंपैरिजन करते हैं कि इनके बारे में मेंशन किया हुआ है कि इनका प्राइमरी होस्ट कौन सा होता है, सेकेंडरी होस्ट कौन सा होता है और ये कहाँ पे पाए जाते हैं। पहले हम लोग टेप वर्म को देख लेते हैं, टीनिया सोलम, जिसका कॉमन नेम हमारे पास टेप वर्म होता है। इसका प्राइमरी होस्ट जो होता है ह्यूमन होता है और सेकेंडरी होस्ट हमारे पास पिग, कैटल या शीप होता है। ये कहाँ पर जाके इन्फेक्ट करता है? स्मॉल इंटेस्टाइन में। लीवर फ्लूक जो होता है आपका, उसका हम लोग फेशियोला हेपेटिका कहते हैं। इसका प्राइमरी होस्ट आपके पास ह्यूमन या शीप, जबकि सेकेंडरी होस्ट आपके पास स्नेल होता है। ये जो है हमारे पास बाइल डक्ट में होगा। उसके बाद हमारे पास है ब्लड फ्लूक, जिसे हम लोग शिस्टोसोमा भी कहते हैं। इसका प्राइमरी होस्ट ह्यूमन है, सेकेंडरी होस्ट स्नेल और इन्फेस्टेशन साइट जो इसकी नेम से रिप्रेजेंट हो रही है ब्लड है। ठीक है, हमारे पास ये हमारा फाइलम प्लेटी हेलमिन्थीस की इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो कवर हो गए। उसके बाद हमारा नेक्स्ट फाइलम के हम लोग तरफ मूव कर जाते हैं, वो हमारे पास है एस्की हेलमिन्थीस। एस्की हेलमिन्थीस की प्रॉपर्टीज़ के लिए हमारे पास एक कोड है, इफ दीदी, दीदी यानी जो आपी होती है आपकी, इफ दीदी ट्रांसलेट पॉइंट, इफ दीदी ट्रांसलेट पॉइंट। इफ का मतलब क्या है? इंटरनल फर्टिलाइजेशन। दीदी में हमारे पास दो वर्ड्स निकलेंगे, डायरेक्ट डेवलपमेंट और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, यानी इसके अंदर डायरेक्ट डेवलपमेंट भी होती है और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट भी होती है। ट्रांसलेट के टी से हमारे पास ये आएगा कि ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। पोइम के पी से सूडोसिलोमेट, ओ से हमारे पास ये शो कर रहा है इसके अंदर ऑर्गन सिस्टम ऑर्गेनाइजेशन होती है, ई से हमारे इसके अंदर हमारे पास एक्सक्रीटरी ट्यूब्स होती हैं, एम से हमारे पास ये है कि इसके अंदर मस्कुलर फेरिंग्स होता है। ये इसकी कुछ जनरल करैक्टरिस्टिक्स हैं जो हमने देख ली। एग्जाम्पल्स के लिए हम लोग देखेंगे, एनी बेचारी अक्सर रह जाती है, एनी बेचारी अक्सर रह जाती है, एनी ए एनसाइलोस्टोमा, बेचारी और वुचेरिया के वर्ड थोड़े मिलते जुलते हैं, इसलिए हम लोग बेचारी से क्या याद करेंगे, वुचेरिया। अक्सर, अक्सर से हमारे पास क्या आएगा, अस्कैरिस, और हमारे पास रह से क्या आएगा, रेबडाइटस। एनसाइलोस्टोमा, वुचेरिया, अस्कैरिस और रेबडाइटस। उसके बाद हम लोग देखते हैं इनके स्पीशीज़ की इन्फेस्टेशन साइट्स। सबसे पहले हमारे पास है अस्कैरिस लम्ब्रिकॉइड्स। ये हमारे पास स्मॉल इंटेस्टाइन में और ब्लड में पाया जाता है। जब ये होती है इसके हमारे पास सिम्टम्स क्या होते हैं, फीवर होता है और आपको एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट होता है। उसके बाद हमारे पास है एंट्रोबियस वर्मिकुलेरिस, जिसे हम लोग पिन वॉर्म भी कहते हैं। ये लार्ज इंटेस्टाइन में होता है, इचिंग कॉज करता है, इंसोमिया कॉज करता है, यानी नींद ना आना और लॉस ऑफ एपिटाइट और आपकी भूख ख़त्म हो जाती है। नेक्स्ट हमारे पास इसका आता है एनसाइलोस्टोमा ड्यूडिनैले, जिसको हम लोग हुक वर्म भी कहते हैं। ये स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है, एनीमिया कॉज करता है और फिजिकल और मेंटल ग्रोथ को जो है ये स्टॉप कर देता है। ये हमने देख लिया अपना फाइलम एस्कीहेलमिन्थीज की जनरल करैक्टरिस्टिक्स, एग्जाम्पल और कुछ स्पीशीज़ के बारे में। नेक्स्ट हम लोग मूव कर जाते हैं फाइलम एनेलिडा पे। एनेलिडा में हमने कोड याद रखना है, नो प्रॉब्लम सेपरेट है सब, नो प्रॉब्लम सेपरेट है सब। एन नेफ्रीडियम प्रॉब्लम के पी से प्रोस्टोमियम, एस से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, एच से इसके अंदर हाइड्रोस्टेटिक स्केलेटन होता है और हमारे पास एच एस से ही है हर्माफ्रोडाइट एंड समर सेपरेट। आपने ये जनरल करैक्टरिस्टिक्स देख ली इसकी, nephridium, prostomium, sexual reproduction, hydrostatic skeleton और हर्माफ्रोडाइट और एंड समर सेपरेट। उसके बाद हम लोग इसकी क्लासेस देख लेते हैं। क्लासेस के अंदर हमारे पास कोड है होप। होप यानी इसकी, इसकी हमारे पास तीन क्लासेस होती हैं जिनको याद करने के लिए हम लोग कोड यूज़ करेंगे। होप, हिरुडिनी, ओलिगोकीटी और पॉलीकीटी, ये तीन इसकी क्लासेस हैं। उसके अलावा हम लोग एग्जाम्पल्स के लिए कोड यूज़ करेंगे Anna needs her favour, Anna Annelida needs Nereis, her से हिरुडिनरी और फेवर से फेरिटीमा। एफ से फेवर और फेरिटीमा भी आपके पास बोलने में एफ से ही स्टार्ट होता है, तो हम लोग इससे फेरिटीमा को याद कर लेंगे। ये हमारे पास एनेलिडा था। एनेलिडा में हमने इसकी करैक्टरिस्टिक्स देखी, इसकी क्लासेस देखी और इसकी एग्जांपल्स को हमने डिस्कस कर लिया। उसके बाद हमारे पास आ जाता है फाइलम आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा का मतलब होता है मैनी जॉइंट्स। आर्थ्रोपोडा के अंदर जो हमारे पास यूनिक करैक्टर्स होता है हमारा, वो हम लोग याद करेंगे चौधरी से। चौधरी को कि हम लोग शॉर्ट फॉर्म क्या यूज़ करते हैं, सी एच। सी का मतलब इस सी से हमारे पास इसमें क्या डिनोट होगा, क्यूटिकल, और एच से हमारे अंदर इसके अंदर हीमोसील को हम लोग डिनोट करेंगे। उसके बाद इसकी क्लासेस याद करने के लिए हमारे पास कोड है माइका, मायरोपोडा, इंसेक्टा, क्रस्टेशियन और अरेक्निडा। माइका से हम इसकी क्लासेस को याद करेंगे। एनालिडा की क्लासेस को हमने होप से याद किया था। आर्थ्रोपोडा की क्लासेस के लिए हमारे पास क्या कोड है, माइका। उसके बाद हमारे पास बाकी चीज़ें जो आर्थ्रोपोडा की है वो हम लोग टेबल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट हमारे पास है मोलस्का। मोलस्का की भी करैक्टरिस्टिक हम लोग टेबल में डिस्कस करेंगे। इसके अंदर हमारे पास क्लासेस जो हैं उसको हम लोग याद करेंगे calm good boy, calm good boy, C G B, Cephalopoda, Bivalvia और गैस्ट्रोपोडा। नेक्स्ट हमारे पास इसके एग्जाम्पल याद करने के लिए हमारे पास कोड है ओ माहा लोस्ट। पहले हमने कौन सा कोड यूज़ किया था, ओ माहा, और यहाँ पे हम लोग क्या यूज़ कर रहे हैं, ओ माहा लोस्ट। ओ से Ostrea, Mytilus, endo, Anodonta, Helix, Aspersa, Limax, octopus और सीपिया। ओ माहा लोस्ट, इनसे हम इस कोड से हम लोग इसकी एग्जाम्पल्स को याद कर लेंगे। नेक्स्ट हमारे पास आ जाएगा अकाइनोडर्मेटा। अकाइनोडर्मेटा की जो आप बाकी करैक्टरिस्टिक्स हम लोग टेबल में देखेंगे, यहाँ पे हम लोग ये देखेंगे इसकी एग्जाम्पल के लिए हमने कौन सा कोड यूज़ करना है। सना बेक केक सीरियसली के, Sana bake cake seriously, Sana sea urchin, bake Brittle star, के के केक अर्चिन, सीरियसली से एस से sea cucumber, sea urchin, brittle star, cake urchin और सी कुकम, सी कुकम्बर, ये हमारे पास अकाइनोडर्मेटा की एग्जांपल्स हैं। उसके बाद हमारे पास है हेमिकॉर्डेटा। हेमिकॉर्डेटा के अंदर हमारे पास दो एग्जांपल हैं, ब्लेनोग्लॉसिस और सेकोग्लॉसिस। ग्लॉस के बारे में गर्ल्स को पता होगा, इसका आपने क्या याद करना है, बाला और साइका का ग्लोस, ब्लेनोग्लॉसिस एंड सेकोग्लॉसिस। ये इस तरह से आपके वर्ड इजीली याद रख सकते हैं। ये हमारे पास कुछ जनरल क्लासेस याद करने के लिए, एग्जाम्पल याद करने के लिए ट्रिक्स होगी। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि हमारे पास जो फाइलम कॉर्डेटा होता है उसकी फर्दर क्लासिफिकेशन आप देखें कि ए क्रेनिएटा और फिर क्रेनिएटा, ए क्रेनिएटा में आपके पास नेक्स्ट आ जाता है सी यू यूरोकॉर्डेट्स और सिफेलोकॉर्डेटा। यूरोकॉर्डेट्स में नेक्स्ट आपके पास लार्वेसी, एसीडीएसी, थेलिएसी आ रहा है। नेक्स्ट भी आप ओस्टिकथीस में देख लें, सुपर क्लास पाइसिस की आप यहाँ पे क्लासिफिकेशन देख लें। अब इनमें जो हमारे मेन पॉइंट है जो बुक में डिस्कस किए हैं हम लोग वो देख लेते हैं कि पाइसिस में हमारे पास देखेंगे कि कॉन्ड्रिक्थीज और ऑस्टिकथीज का हम लोग डिफरेंस देखेंगे। हमारे पास है हार्ट, करैक्टरिस्टिक्स हमने देखनी है, heart, endoskeleton, fertilization, air bladder, mouth, operculum, notochord और स्केल। इसके लिए हमारे पास कोड होगा he is fabulous monster, he is fabulous monster. इसमें इज हमारे पास एक्स्ट्रा है, ही के एच से हार्ट, ई से एंडोस्केल्टन, फैबुलस के एफ से फर्टिलाइजेशन, ए बी फैबुलस का जो है उसमें एयर ब्लैडर आएगा, मॉन्स्टर में हमारे पास माउथ, ऑपरकुलम, नोटोकॉर्ड और स्केल्स। ठीक है, हमने करैक्टरिस्टिक्स को याद कर लिया किस कोड से, ही इज फैबुलस मॉन्स्टर। अब हम लोग इसको देखेंगे कॉन्ड्रिक्थीज में हमारे पास टू चैम्बर्ड हार्ट होता है और ऑस्टिकथीज में भी हमारे पास टू चैम्बर्ड होता है। एंडोस्केल्टन हमारे पास कॉन्ड्रिक्थीज में कार्टिलेजिनस, जबकि ऑस्टिकथीज में हमारे पास बोनी स्केल्टन होता है। फर्टिलाइजेशन हमारे पास कॉन्ड्रिक्थीज में इंटरनल होती है, जबकि ऑस्टिकथीज में हमारे पास एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होती है। कॉन्ड्रिक्थीज में हमारे पास एयर ब्लैडर एब्सेंट होता है, जबकि ऑस्टिकथीज में प्रेजेंट होता है। माउथ कॉन्ड्रिक्थीज में वेंट्रल और उसमें टर्मिनल। उसके बाद इसी तरह आप ऑपरकुलम को देख लें, नोटोकॉर्ड को और स्केल्स को। कॉन्ड्रिक्थीज में हमारे पास प्लेकॉइड स्केल्स होंगे, ऑस्टिकथीज में हमारे पास साइक्लॉइड स्केल्स होंगे। ये हमने डिफरेंस टेबल से कॉन्ड्रिक्थीज और ऑस्टिकथीज जो हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमने इसको भी याद कर लिया। नेक्स्ट हम लोग अपने मेमल, मैमल्स की क्लासेस को देख लेते हैं। हमारे पास आ जाती है मैमल्स के अंदर प्रोथीरिया, मेटाथीरिया और यूथीरिया। इनका डिफरेंस जो है वो एमसीक्यूज में पूछा जाता है आपसे, डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स के रिलेटेड आपसे एमसीक्यूज आ जाते हैं। प्रोथीरिया आपके पास एग लेइंग होती है, एग लेइंग है तो हम इन्हें क्या कहेंगे, ओवीपेरस। मेटाथीरिया पाउच होते हैं, ये विविपेरस होते हैं। यूथीरिया प्लेसेंटल होते हैं और ये भी हमारे पास विविपेरस होते हैं। थीरिया के अंदर हमारे पास जेस्टे-, जेस्टेशन पीरियड शॉर्ट होता है, मेटाथीरिया और यूथीरिया के अंदर हमारे पास लॉन्ग जेस्टेशन होती है। प्रोथीरिया में हमारे की हमारे पास एग्जाम्पल है डकबिल, प्लेटिपस, एकिडना, उसके बाद हमारे, हमारे पास मेटाथीरिया में ओपोसम, कैंगरू, तस्मानियन, उसके बाद यूथीरिया में man, whale, elephant, horse, rat, mice, bat, dolphin, ये इसकी हमारे पास एग्जाम्पल्स हैं। ये हमारे पास कुछ जनरल चीज़ें ख़त्म हुई। इसके बाद हमारे पास जो मेन एम सी क्यूज़ आते हैं इनमें से आते हैं कि किस फाइलम में हमारे पास डाइजेस्टिव सिस्टम कैसे है, एक्सक्रीटरी कैसा है, नर्वस कैसा है, सर्कुलेटरी कैसा है, तो वो हम लोग इस टेबल में डिस्कस करेंगे। पहले हम लोग फर्स्ट फाइव फाइलम्स को देख लेते हैं, तो, जिसमें हमारे पास आ जाता है पोरीफेरा, सीलेंट्रेटा, प्लेटीहेलमिन्थीस, एस्कीहेलमिन्थीस और एनेलिडा। इसमें हमारे पास कुछ चीज़ें हम लोग ऊपर जो स्केच हमने क्लासिफिकेशन का देखा था वहाँ से कवर हो जाती हैं कि पोरीफेरा में हमारे पास कोई सिमेट्री नहीं होती, सीलेंट्रेटा हमारे पास रेडिए रेडियल है, प्लेटीहेलमिन्थीस हमारे पास बायलेटरल है। उसके बाद कुछ ये जो हमारे पास सिमेट्री, ब्लास्ट और बॉडी कैविटी है वो ऊपर वाली जो हमने स्केच ड्रॉ किया था सबसे पहले उसके अंदर कवर हो जाती हैं। उसके बाद हमारे पास आ जाता है सेगमेंटेशन। सेगमेंटेशन का आपने याद रखना है कि बाकी किसी फाइलम में सेगमेंटेशन नहीं होती। एनालिडा हमारे पास मेटामेरिकली सेगमेंटेड होते हैं और हमारे पास जो आर्थ्रोपोडा होते हैं वो नॉन मेटामेरिकली सेगमेंटेड होते हैं। इसके अलावा किसी भी फाइलम में सेगमेंटेशन नहीं होती। डाइजेस्टिव सिस्टम हमारे पास पोरीफेरा में हमारे पोरीफेरा में हमने पढ़ा था कि इसमें ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशन ही नहीं होती, इसके अंदर सिस्टम, इसके अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम एब्सेंट होगा। उसके बाद हमारे पास सीलेंट्रेटा, प्लेटीहेलमिन्थीस में सैक लाइक, और उसके बाद हमारे पास जितने फाइलम है सबके अंदर ट्यूब लाइक हमारे पास डाइजेस्टिव सिस्टम होगा। एक्सक्रीटरी सिस्टम नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है जो हमारे पास पोरीफेरा और सीलेंट्रेटा में एब्सेंट होता है, प्लेटीहेलमिन्थीस में हमारे पास फ्लेम सेल्स होते हैं। इसी तरह एनालिडा में मेटानेफ्रीडिया होता है। ये ऑर्गन्स के नेम आपने याद कर लेने हैं। नर्वस सिस्टम हमारे पास पोरीफेरा में एब्सेंट होता है, सीलेंट्रेटा में डिफ्यूज होता है, प्लेटीहेलमिन्थीस में, आगे एस्कीहेलमिन्थीस में, एनालिडा में जाके ये इवॉल्व होता है। उसके बाद हमारे पास है सर्कुलेटरी। सर्कुलेटरी सिस्टम आपने याद रखना है सी फोर, सी फोर यानी पहले जो फोर फाइलम है उनमें हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम एब्सेंट होगा। सी सी फोर और A R five, C four और आर फाइव यानी जो सर्कुलेटरी सिस्टम है फर्स्ट फोर फाइलम में एब्सेंट है, और जो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो फर्स्ट फाइव फाइलम्स में एब्सेंट है। ये आपने याद कर लिया। उसके बाद एनालिडा में हमारे पास सर्कुलेटरी सिस्टम क्लोज्ड होता है। नेक्स्ट हम लोग आ जाते हैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम। फिर रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आपने ये याद रखना है कि कौन हर्माफ्रोडाइट है और हमारे पास कौन यूनिसेक्सुअल है। उसके बाद लोकोमोशन के रिलेटेड आपके पास एमसीक्यूज आ जाते हैं, कौन सा साइल है, कौन किसके अंदर कीटी सीटी है, पैरापोडिया वगैरह, वो ऑर्गन्स के बारे में पूछ लेता है जो लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। उसके बाद हमारे पास न्यूट्रिशन के बारे में एमसीक्यूज आ जाते हैं, कौन कौन कार्निवोरस है, डेट्राइटिवोरस है, फ्री लिविंग है, पैरासिटिक है, इस बारे में कुछ मेन चीज़ें मैंने आपको इस टेबल में से बता दी हैं। सी फोर, आर फाइव, पहले फाइव फाइलम में रेस्पिरेटरी सिस्टम एब्सेंट है, पहले फोर में सर्कुलेटरी सिस्टम एब्सेंट है। इसके अलावा सेगमेंटेशन आपकी किसी फाइलम में नहीं है, सिर्फ एनालिडा और आर्थ्रोपोडा में है। नेक्स्ट हमारे पास इसी तरह आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, अकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा और कॉर्डेटा। अब आपने अकाइनोडर्मेटा में एक इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है कि इसके अंदर दो सिमेट्रीज होती हैं। जो आपके पास लार्वा स्टेज होती है उसमें इसकी सिमेट्री बायलेटरल होती है और जो एडल्ट होती है उसमें इसकी सिमेट्री रेडियल होती है। अकाइनोडर्मेटा में और भी कुछ चीज़ें देखने के, कुछ चीज़ें जो आपने वो नोट करनी है, excretory system, nervous system, circulatory, respiratory सब इसके अंदर अंडर डेवलप्ड आएंगे। लोकोमोशन के लिए इसके पास ट्यूब फीट होते हैं। इंजेस्टिव हेटेरोट्रॉफ है ये आपके पास। मतलब मॉडिफाइड जो हमारे पास फाइलम है वो कॉर्डेट है, जिनमें ह्यूमन भी ह्यूमंस जो हैं वो भी इंक्लूड होते हैं हमारे अंदर। एक्सक्रीटरी के लिए किडनी होती है, ब्रेन है हमारे पास, सर्कुलेटरी सिस्टम हमारा क्लोज होता है, लंग्स हैं हमारे पास, रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो हमारे पास, हम लोग हर्माफ्रोडाइट नहीं है, हम लोग के अंदर सेक्सेस जो हैं वो सेपरेट होते हैं, ठीक है। ये आपका kingdom animalia की इंपॉर्टेंट tricks, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स तो थे जो मैंने इस वीडियो में डिस्कस कर दिए। किसी भी चीज़ के रिलेटेड आपको कोई कन्फ्यूजन आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें। अल्लाह हाफ़िज़।